राज सरकार और मुख्यमंत्री इसको पारित करवाने के लिए बहुत ही उश्रुक हैं और नियम परंपराएं, संसदी, विदिविधान किसी का भी पालन नहीं किया जा रहा है बलकि कारेमंत्रान समिती से कॉंग्रेस के दोनु साधर्शियों को त्याकपत देने के लिए तो एक्सेंशन का अर्थ है कि आप उसको उसी विदि विदान नियमावली से संचालित करेंगे जिससे सामानी तोर पर विदान सवा का सत्र संचालित होता है प्रश्ण काल होगा लोग महतु के प्रश्ण उठेंगे और फिर विदह की त्यादी जो आने हैं वो आएंगे और जाप्त किसी को उपलब्द नहीं है मेडिया में है और कि जाप्त उपलब्द नहीं है आप ततकाल उस पर चरशा करना चाहते हैं साथ आट सो नौ सो प्रिष्ण का डाप्त बताय जा रहा है तो इसलिए मैं अपनी स्टेट लीजर्शिप को बहुत बदाई देना चाहत तो हम उसे त्याप्त दे रहे हूं मेरी सिकाय क्योंकि धामी जी की उस शुक्ता समझ माँ आती है क्योंकि उन्होंने बहुत चातुराई से अपना भाजपा के अंधर स्टान बनाने के लिए इस से का उप्योग किया है मगर केंदर से मेरी सिकायदी है कि उन्होंने जैसे चोटे राज्जी को सीमांत राज्जी को जो सम्वेदन सील राज्जी है कई दिश्टकोनों से आपने उसको टोकनिज्म के लिए इस्तिमाल किया आपने प्रतीकात्मक्ता के लिए हमारे राज्जी को इस्तिमाल किया आपको लाना था उनिफर्म सिविल कोट अब सेंट से के लिए तो नहीं होगा और फिर इसके जरीए इस टोकने जरीए आपने ये ऐसा करने दे करके उत्राखंड को एक गलत पर्मपरा डाल दी है अब दूसरे राजी भी इसी तरीके से कॉमन सिविल कोड के नाम पर अपना कानून बनाने के कोशिश करेंगे और इस कोशिश के अंदर वो दूसरे समुदायों के ब्याइक्तिक परंपराओं और संशकारों आदी में जो है दखल कर सकते हैं एक अपना बोट बेंट ठीक करने के लिए सपोज करिए तामिलाडू के अंदर जो है कुछ लोग मातुल कन्या से भी विवा करते हैं और कुछ लोग नहीं करते हैं अब वहां की सरकार एदि कोई ऐसा कानून बना दे बनाए जिससे इन एक बर्गी के उपर उसकी परंपरा के उपर कानून को थोप दिया जाए तो उससे अर्षंतोश फैदा होग आप मनिपूर के ले लिजे वहां दो ट्राइवल कम्यूटी आमने सामने खड़ी होई हैं कि इन सरकार की गलत नीचें से यदि वहां की मैतेई समुदाय को खुश करने के लिए वहां की राजसरकार जो है वह ऐसा कानून बनाती है जो जिसको वहां की कुकी समुदाय के विरोध महो तो इससे मनिपूर हमेशा के लिए आग में आप जहूँग देंगे और दूसरे राजियों में भी इस तरीके के परंपराय हैं ट्राइब्स में भिन्नताएं हैं अपने परंपरागत जो संशकार हैं उनके उनकी मानिताओं की भिन्नता है तो उन भिन्नताओं एक कम्यूटी दूसरे कम्यूटी के खिलाब पर्शनल लोग को इस्तेमाल कर सकती है इसलिए इससे देश के भविष्ट के लिए यह चिंता का विश्य है यह यह देश के एकता और अखंडता के लिए यह एक खतरनाक संकेत आपने बना दिया है तो इसलिए मुझे सिकायद क सरकार से है कि आपने राजनितिक स्वार्ज के लिए हमारे राजी को टोकनेजम के लिए चांठा और एक गलत परमपरा को पूरे देश के अंदर प्रार्णु कर दिया अगर यह पास होता है तो उत्राखंट राजी होगा जहां पर यूनिफर्म सीविल कोट लागो होगा उसके बाद पर घेमनता विस्वा भी कह रहे हैं कि आपने राजी में लागो करवाएंगे या और स्टेट में भी लागो होगा अब भिनताव को कम करने के लिए ही इतना ही अनूठा है कारी है और इतना ही हितकारी है देश कित में है तो आप दिली में क्यों नहीं ला रहे है कें सरकार क्यों नहीं ला रहे है पहले काला आए। आपने पारिद भी करवा दिया, दोनों सदनों से, लेकिन लागू क्यों नहीं कर पाए आप, क्यों नहीं कर पाए, बताईए, कोई तो कारण नहा होगा, क्योंकि उससे भी कई समुदायों के हितूं पर छोट पहुँच रही थी, इसलिए आपको लगा कि ये देश के लिए खराण चिंद, पिशकी हो सकती है, तो आप आ पने लागू नहीं किया उसको, आप आप जो है अब उसको, आप ये इनिफॉर्म तिविल को ये कहा से इनिफॉर्म रहे गे जब एक राजिकार रहे गया, दिफ्हार्म थे तो तब रहेगी ना, जब आप संबीदान की आप जब आप कोई नियम कानून परंपरा का पालनी नहीं कर रहे हैं तो आप तो कुछ भी करने के लिए स्वतंत रहें लेकिन मैं राज सरकार के विवेग से अपील करना चाहता हूं कि इसके अध्यन का पूरा मौका आउशर दिया जाना चाहिए और इसके पारण में जल्द उन पर उसका असर पड़ेगा और उनका अध्यन करना बहुत आउशक है क्योंकि उसका हमारे जीवन पर भी लंबे समय तक असर पड़ेगा